खेतिया सेंधवा मार्ग का निर्माण मध्य प्रदेश सड़क विकास प्राधिकरण द्वारा कराया गया। इसके बाद यह मध्य प्रदेश की अच्छी सड़कों में शामिल हुई। खेतिया सेंधवा की सत्तावन किलोमीटर की ये दूरी मध्य प्रदेश के प्रवेश द्वार खेतिया के बैरियर चौराहे से शुरू होकर सेंधवा पहुंचकर राष्ट्रीय राजमार्ग आगरा मुंबई से जोड़ती है। इससे यह न सिर्फ मध्य प्रदेश वरन गुजरात और महाराष्ट्र के वाहनों के परिवहन का मार्ग भी है। खेतिया सेंधवा मार्ग को राष्ट्रीय राजमार्ग का दर्जा मिलने के साथ सड़क की अनदेखी शुरू हुई। राष्ट्रीय राजमार्ग लोक निर्माण विभाग द्वारा लगातार लापरवाही के चलते खेतिया सेंधवा मार्ग के बड़े बड़े हिस्सों में बड़े बड़े गड्ढे पड़ने लगे और गड्ढों से वाहन चालक परेशानी का सामना कर रहे हैं, जो सीधे सीधे दुर्घटनाओं को आमंत्रित कर रहा है। कहने को राष्ट्रीय राजमार्ग पर दुर्दशा का शिकार। खेतिया सेंधवा राष्ट्रीय राजमार्ग पर लोक निर्माण विभाग सूचना पटल लगाने के सिवा कुछ भी नहीं कर सका है। खेतिया से भमराटा के बीच सड़क की स्थिति यह है कि गड्ढों के बीच से सड़क ढूंढनी पड़ती है। सेतु निगम द्वारा बनाई मिलन नदी की पुलिया लगभग आवागमन के योग्य नहीं रही। बड़े गड्ढे निकल निकले सरिये इसकी नियति बताते हैं। सामाजिक कार्यकर्ताओं द्वारा शासन के नुमाइंदों को जानकारी देने के साथ शासन के लोकपथ ऐप पर शिकायत करने के बाद भी लीपा पोती कर राष्ट्रीय राजमार्ग लोक निर्माण विभाग द्वारा शिकायतें बंद की जा रही हैं। पिछले दिनों खेतिया शहर की शांति समिति की बैठक में भी सामाजिक कार्यकर्ताओं ने मुद्दा उठाया। प्रशासनिक अधिकारियों के समक्ष स्पष्ट बात रखी कि यदि अब कोई भी दुर्घटना होती है तो उसके लिए राष्ट्रीय राजमार्ग लोक निर्माण विभाग को जिम्मेदार माना जाएगा। उनके खिलाफ नागरिक पुलिस प्रकरण दर्ज करने से भी नहीं हिचकेंगे। लगातार हो रही दुर्दशा के चलते अब नागरिकों में असंतोष पनपने लगा है। जिम्मेदार मौन क्यों है, ये समझ से परे है। खेतिया सेंधवा मार्ग की लगातार हो रही दुर्दशा के प्रति राजमार्ग लोक निर्माण विभाग का मौन अनेक सवाल खड़े कर रहा है।
मेरा नाम अश्विन जायसवाल है। मैं खेतिया से पाँच प्रतिदिन आवागमन करता हूँ अपने बिजनेस के लिए, अपने कामकाज के लिए। अभी हमारे जो खेतिया पांचमल के बीच के रोड की हालत इतनी खराब हो चुकी है जगह जगह इतने खड्डे हो चुके हैं, उससे बचकर निकलने में कई बार मैंने देखा है कि रास्ते में दुर्घटना हो जाती है। मैं भी कई बार दुर्घटनाओं से बचा हुआ हूँ। गाड़ियों में काम निकल रहा है और जैसे पुलिया वगैरह वहाँ रेलिंग टूट रही है, कई बार जजमेंट लग पाता, कई पहले भी दो लोग यहाँ पर एक्सीडेंट कारण मर चुके हैं। तो मेरी यही मांग है, कम से कम ये मार्ग को दुरुस्त किया जाए।
खेतिया से जयेश पटेल की रिपोर्ट।